बारिश का मौसम आते ही हमारे घर और स्पेशली किचन के कुछ कॉर्नर्स हमसे एक्स्ट्रा अटेंशन डिमांड करने लगते हैं। एक्सेस ह्यूमिडिटी के कारण हमारे फूड आइटम्स खराब होने लगते हैं या फिर कई सारी चीज़ों में तो फंगस भी लग जाती है। हेलो एवरीवन, मैं हूं स्वाति और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाली हूं जो इस मानसून सीजन में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे।
तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
किचन में जो बेसिक प्रॉब्लम हमें इस मानसून में फेस करनी पड़ती है वो है दालें और मसालों में मॉइस्चर आ जाना, कीड़े लग जाना और वो जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं। इससे बचने के लिए मार्केट में इस तरह के सिलिका जेल सैशे अवेलेबल है जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अंदर से ये कुछ इस तरह के दिखाई देते हैं, पर इसे हमें खोलकर यूज़ नहीं करना बल्कि एज अ सैशे ही यूज़ करना होता है। इसे हम सभी तरह की दालों में, मसालों में, शुगर या फिर पापड़ में भी रख सकते हैं, जिससे वो लंबे समय तक फ्रेश बने रहेंगे। अक्सर जब हम नए बैग्स या शूज़ लेते हैं तो उनमें आपने इस तरह के सिलिका जेल सैशे को देखा होगा, पर वो हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने हैं। मार्केट में ये इजीली अवेलेबल है और चीप भी हैं। आप इन्हें अपने घर के काफ़ी एरियाज में यूज़ कर सकते हैं। बारिश के मौसम में अक्सर घर में मक्खियां बहुत हो जाती हैं और हमारे फूड आइटम्स को कंटेमिनेट करती हैं। इससे बचने के लिए सिंपली हमें नींबू को हाफ कट करना है और उसमें पाँच छः लौंग लगाकर रख देनी है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अब इस नींबू को किचन में या जहाँ पे भी घर में आपके मक्खियाँ ज़्यादा आती है वहाँ रख दीजिए। एंड बिलीव मी गाइज, इसकी स्मेल से मक्खियाँ बिल्कुल भी नहीं आएंगी, पर आपको इसे टाइम बाय टाइम चेंज भी करना पड़ेगा। मानसून में एक्सेस ह्यूमिडिटी के कारण हम बहुत सी स्किन और हेयर प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं, जैसे skin infections, rashes, irritation, acne. इन सब से बचने के लिए एक सिंपल सा सॉल्यूशन है जो हमारे घर के आसपास ही होता है। कुछ नीम की पत्तियों को अच्छे से वॉश कर लें और फिर इसे दो से तीन लीटर पानी में बॉईल कर लें। बॉईल हमें तब तक करना होता है जब तक कि हमारा पानी ग्रीन कलर का ना हो जाए। नीम में anti fungal, anti inflammatory, anti bacterial properties होती है और साथ ही डेंड्रफ को भी कंट्रोल करने में ये हेल्पफुल होता है। बस अब इस पानी में से एक मग पानी आप अपने नहाने के पानी में मिक्स करके बहुत सी स्किन और हेयर प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। बारिश में भीगने से अगर हमारे शूज़ या बैग्स गीले हो जाते हैं तो उनके खराब होने का डर तो रहता ही है, साथ ही उनमें से स्मेल भी आने लगती है। इससे बचने के लिए इन्हें तुरंत ड्राई करके इनके अंदर न्यूज़पेपर के रोल्स डाल दीजिए। न्यूज़पेपर एक्स्ट्रा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने के साथ-साथ फाउल स्मेल को भी एब्जॉर्ब कर लेंगे और हमारे शूज़ एंड बैग्स भी जल्दी ड्राई हो जाएंगे। इसके साथ ही आप जब अपने शूज़ को या बैग्स को स्टोर करते हैं तो उस समय आप सिलिका जेल सैशे भी यूज़ कर सकते हैं।
बारिश में हमारे कपड़ों में और वॉशिंग मशीन में से भी फाउल स्मेल आती है। इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन है कि जब भी हम कपड़े वॉश करने के बाद मशीन से निकाले तो उसके डोर को एक ड्राई क्लोथ से पोंछ लीजिए। और जो रबर गैस्केट है उसके अंदर भी थोड़ा ना थोड़ा पानी तो रह जाता है और उसे भी ड्राई करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि यही स्टैग्नेट वाटर आगे जाकर फंगस और स्मेल को बढ़ाता है। चाहे आपकी फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन हो या फिर semi automatic washing machine, machine को आप हाफ एन आवर के लिए खुला छोड़ दें, जिससे मशीन ड्राई भी हो जाएगी, उसमें से स्मेल भी नहीं आएगी और अगले यूज़ के लिए भी रेडी हो जाएगी।
इस वीडियो में मैंने जितने भी टूल्स और गैजेट्स यूज़ किए हैं उन सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करते ही आपको Urban Rasoi अमेजॉन स्टोर का लिंक मिलेगा, जिस लिंक पर आप क्लिक करते ही उसमें बहुत सी कैटेगरीज हैं। अपनी फेवरेट कैटेगरी को चूज करके आप बाकी सारे प्रोडक्ट्स को भी देख सकते हैं। ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स मेरे पर्सनल फेवरेट है, आप चाहे तो इन्हें चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। कमेंट करके मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि इन सभी hacks में से आपके लिए सबसे हेल्पफुल हैक कौन सा होगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ शेयर करें, Urban Rasoi को सब्सक्राइब करें और साथ ही में घंटी को ज़रूर से बजाइए ताकि मेरे हर नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं स्वाति मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।